इसका दोस्तों, Welcome to my channel What's and How, मेरे channel What's and How में आपका स्वागत है, मैं आज आपको इस वीडियो में बताने जो रहा हूं कि आप अपने network folder को कैसे share कर सकते हैं, तो दोस्तों आइए देखते हैं, मैं एक folder बना लेता हूं यहां पर new folder इसका मैं नाम दे देता हूं, मैं इसका नाम देखते हैं, क्या करना है, मैं यह आपको विंडो स्टेन में बता रहा हूं, क्या करना है, राइट क्लिक करेंगे, राइट क्लिक करके share with में जाएंगे, या फिर छोड़िये, मैं आपको properties से बताता हूं, इसकी folder की properties में जाएए, यहां पे एक option है, sharing का, share में अ क्लिक कर देना है, share, share पे क्लिक कर देना है, यहां पे, और आप देखेंगे कि एक advanced setting का option है, देखेंगे यहां पे, share folder, share this folder, कितने लोगों को आपको allow करना है, suppose मैं यहां पे देता हूं, 20, permission में आपको क्या permission देनी है, आपको everyone को देना है, या किसी को particular को किसी को add करना है, तो advance, advance में जाएंगे, advance, वैसे username, password नहीं मांगना चाहिए, apply कर दिया, ok कर दिया, यह share होगया, folder, share, अब हम security में जाएंगे, edit में जाएंगे, edit में जाएंगे, तो किसको आपको share करना है, suppose, किसको आपको share करना है, साइसे administrator में system को, system को administrator, यहाँ पर add कर दीजे, यहाँ पर add कर देता हूँ, या advance में जाके, यहाँ पर, कोई बत नहीं, add m i n i s t r a t u r, administrator का password दे गया, अब इसमें मैं find कर लेता हूँ कि किसको देना है, तो उस हिसाब से आप इसमें यहाँ पर type कर सकते हैं, यहाँ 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 को ले लिया, मैंने ok कर दिया, यहाँ कर दिया, अब मैं जहे, a vision को क्या permission देना है, full control देना है, read देना है, write देना है, यहाँ से इसको हम, full control यहाँ से दे सकते हैं, then just apply, ok, and advance में भी आप जा करके permission को inherit कर सकते हैं, लेकिन उसमें नहीं करना है, यह यह share folder हो गया, just go to the, मैं दूसरे remote computer पे गया है, और मैंने अपने computer का नाम डाल दिया, यह देखिए, मैंने share नाम का folder बनाया था, यह यहाँ पर हमें accessible है, suppose, अगर मुझे कोई data network को share करना है, तो मैं इसको, यहाँ पर देखेंगे, मैंने वहाँ पर file दिया, इस तरह से आप किसी को network पे folder को share कर सकते हैं, और information को data को उधर से इधर कु यहाँ पर पेस्ट किया, मैं अभी यह remote computer है मेरा आप देख सकते हैं, मैं दूसरे computer पर आगया, और जो share नाम का folder है, यह दूसरे computer पर आगया, देखेंगे, यहाँ पर हमें share होगे, तो इस तरह से दोस्तों, आप network folder को share कर सकते हैं, और full permission, right permission, या read, की write की permission, आपर इसकते है आशा करता है, thank you, thank you for watching, bye